मुसलमानों के खिलाफ भी हो रहा है, दलितों के खिलाफ भी चल रहा है। ये सारा एक नफरत की राजनीति की जो मोदी सरकार ने जो की है कि पहले भी रामनवमी के जुलूस निकलते थे, लेकिन अब क्योंकि आठ साल में किया तो कुछ है नहीं ज़मीन पे, कोई काम तो कुछ किए नहीं, सिर्फ मंदिर बना दिया, तीन सौ धारा तीन सौ सत्तर हटा दी, उससे क्या बेरोजगारों को रोजगार मिल गया? वो धर्म के नाम पर कुछ भी करने को तैयार हैं। और ज़्यादातर जितने रामनवमी का जुलूस हो, हनुमान जयंती हो, इस या कावड़ लेने की यात्रा हो, उसमें कौन होते हैं ज़्यादातर?
ऐसी है।
ये तो नहीं होते, सब एस सी एस टी होते हैं सारे। हम जो हम सबसे ज़्यादा हम कावड़ उठा के हम श्रवण कुमार बनते हैं और घर में आकर के हम अपने माँ बाप से लड़ाई हैं, चाहे बहन मायावती हो, भाई चंद्रशेखर हो, ये सभी अप अपनी राजनीति चमकाने पर लगे हुए हैं। इनको समाज से इन को लेना देना इनको नहीं है। तो समाज के लोग जो जो युवा है खासकर, उनको आज धर्म का जहर पिलाया जा रहा है। जो अधिकार दिए थे हमारे को, उन अधिकारों पर जो आज तलवार चलाई जा रही है और सभी जो बदलने का जो कुप्रयत्न ये सरकार कर रही है, इसको अगर हम एकजुट होकर आज संघर्ष नहीं किया तो हम इसको बचा नहीं पाएंगे।
हाँ, राजस्थान में जाते हैं, कितनी कितनी लड़कियों के साथ में बलात्कार हो जाते हैं, हैं क्यों नहीं क्यों नहीं बोलते ये, क्यों चुप है? ये मध्य प्रदेश में मान लो, यूपी में मान लो, कैसे भी मान लो, कहीं भी सारा होता है, जो, जो भी बलात्कार होता है तो शेड्यूल कास्ट पे होता है। आया हूँ, मेरा नाम रामकरण है, राजस्थान में है। गहलोत की सरकार में जो हमारे दलितों के ऊपर जो अत्याचार हो रहा है वो हम जानते हैं कि हम किस तरह सह रहे हैं। और यहाँ भी बीजेपी की सरकार मध्य प्रदेश में भी ये भी अत्याचार कर रहे हैं हमारे ऊपर। न तो कांग्रेस सही है न वो सही है। हाँ, हमारे ये बोलते हैं, बहुजन समाज वाले सब बोलते हैं, लेकिन ये करते क्या है? अरे हमारे को साथ दो ना, हम उनके साथ है, क्यों नहीं साथ देते हमें? क्यों नहीं वहाँ राजस्थान में जाते हैं, कितनी कितनी लड़कियों के साथ में बलात्कार हो जाते हैं, हैं क्यों नहीं क्यों नहीं बोलते ये, क्यों चुप है? ये मध्य प्रदेश में मान लो, यूपी में मान लो, कैसे भी मान लो, कहीं भी सारा होता है, जो, जो भी बलात्कार होता है तो शेड्यूल कास्ट पे होता है, बाहर नहीं होता वो, और उनका नहीं होता वो हमारा होता है।
हम्म। पर आपकी एक बात बताइए, इन सारी घटनाओं को लेकर जो आपकी पार्टियां हैं जो लगातार आपका आपका वोट लेती आई हैं, वो मुखरता से खड़ी क्यों नहीं होती हैं?
हम्म।
वो खड़ी हो।
यही तो हमारे में कमी है।
हम्म।
इस ये तो पूरी हम कर ही नहीं सकते क्योंकि हम बिछड़े हुए हैं। और बिछड़े हुए लोग हमें कहते हैं कि अब बिछड़े हो भाई, हमारा साथ नहीं है, एकता नहीं है हमारे अंदर। ये जो बार बात बात जो थोड़ी देर पहले हो रही थी वो सही करें कि इकट्ठे हो, संघर्ष करो, तो संघर्ष तो करते हैं हम, लेकिन वो संगठन नहीं हो रहे हैं।
संगठित नहीं है, संगठित नहीं है।
आज तक ये बाबा साहब ने कहा था कि शिक्षित बनो, संगठित रहो और संघर्ष करो।
जय बाबा
हाँ।
हम शिक्षित भी हो गए हैं, लेकिन संगठित जिस तरह से बाबा साहब ने कहा था उस हिसाब से हम संगठित नहीं हुए।
हाँ।
बाबा साहब ने कहा था संगठित रहो, हमने क्या किया, हमने इसका अर्थ निकाल लिया, अलग अलग समाज के अलग अलग उसके संगठन बना करके एक कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष बने बैठे हैं जिसके पीछे दस आदमी नहीं है, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष
अच्छा आपको मैं रोक रहा हूँ एक एक ज़रूरी सवाल है आ, आपसे पूछना क्योंकि आ, बहुजन समाज से बुद्धिजीवी आ, जो है कई कोई प्रोफेसर हैं कोई वरिष्ठ पत्रकार हैं वो लिखते हैं कि आज जो बहुजन समाज के जो युवा पीढ़ी है वो धर्म की आड़ में जा रही है यानी धर्म का झंडा लेकर सबसे आगे है जबकि उसे ऐसा नहीं होना चाहिए। बाबा साहब अंबेडकर का मिशन वो नहीं था जिस तरफ़ अभी जा रहे हैं। इसके लिए कौन जिम्मेदार है? और अभी आप देख भी सकते हैं इस तरह की खबरें आती हैं।
मैं तो इसके लिए अपने जो हमारे जो समाज के जो संगठन बनाए बैठे हैं, मैं अपने समाज के नेता मानता हूँ, क्योंकि जिस तरह से समाज के अंदर जाना चाहिए था बाबा साहब के मिशन को लेकर के, उस हिसाब से हमने हम नहीं जा रहे।
हाँ। हम्म।
हम अलग अलग कहीं वाल्मीकि संगठन बनाए हैं, कहीं जाटव संगठन है, कहीं को इस तरीके से मतलब हम अलग अलग ही बटे हुए हैं। बाबा साहब ने कहा था, बनाई थी अनुसूची, सभी जातियों को मिलाकर के अनुसूची बनाई थी।
हम्म।
और अनुसूची कहाँ है? आज हम वही पचासी प्रतिशत पचासी जगह बटे हुए हैं, एक जगह कहाँ है हम? जितने हमारे नेता हैं, चाहे बहन मायावती हो, भाई चंद्रशेखर हो, ये सभी अप अपनी राजनीति चमकाने पर लगे हुए हैं। इनको समाज से इन कोई लेना देना इनको नहीं है। तो समाज के लोग जो जो युवा है खासकर, उनको आज धर्म का जहर पिलाया जा रहा है। वो धर्म के नाम पर कुछ भी करने को तैयार हैं।
हम्म।
और ज़्यादातर जितने रामनवमी का जुलूस हो, हनुमान जयंती हो, इस या कावड़ लेने की यात्रा हो, उसमें कौन होते हैं ज़्यादातर?
हम्म। एस सी एस हाँ।
ये तो नहीं होते, सब एस सी एस टी होते हैं सारे। हम जो हम सबसे ज़्यादा हम कावड़ उठा के हम श्रवण कुमार बनते हैं और घर में आकर के हम अपने माँ बाप से लड़ाई हैं।
हाँ।
ये किस तरह के तरह हम विचारधारा पे चल रहे हैं? तो बाबा साहब ने जो, बाबा साहब की जो आइडियोलॉजी थी, जितने भी बाबा साहब की मानने वाली की जो आइडियोलॉजी है, उन सबको संगठित होना पड़ेगा वास्तव में, तभी समाज का कुछ भला हो सकता है। नहीं तो भाई हम कितने शिक्षित, आज शिक्षित लोग, बाबा साहब ने कहा था अपने टाइम में ही कहा था, पढ़े लिखे लोगों की वजह से ही पीछे रहा हूँ। बाबा साहब ने को भी जो है पढ़े लिखे लोगों ने साथ नहीं दिया था उस समय उन्होंने।
हम्म।
और कांग्रेस की बात मान ले, कांग्रेस के टाइम में बाबा साहब को चुनाव तक नहीं लड़ने दिया।
हम्म।
बाबा साहब को भीम जो भारत रत्न है वो नहीं दिया
वो भी
दिया जी। ये वीपी सिंह की सरकार बनी थी तो वीपी सिंह की सरकार में भारत रत्न दिया गया था और काशीराम जी का दबाव था उस सरकार में थे, तो इसलिए उसकी तरह से दिया गया इनको। लेकिन आज जो मोदी सरकार की अगर हम बात करें तो बाबा साहब के नाम पर काफ़ी इन्होंने स्मारक बना दिए, स्मारक बना रहे हैं और बहुत कुछ कर रहे हैं बाबा साहब के नाम पे।
हाँ।
लेकिन बाबा साहब के जो वंशज हैं, जो उनके समर्थक हैं, उनका जो संविधान जो जिनके लिए उन्होंने लिखा था, बाबा साहब ने लिखा था संविधान में जो अधिकार दिए थे हमारे को, उन अधिकारों पर जो आज तलवार चलाई जा रही है और संविधान जो बदलने का जो कुप्रयत्न ये सरकार कर रही है, इसको अगर हम एकजुट होकर आज संघर्ष नहीं किया तो हम इसको बचा नहीं पाएंगे। बाबा साहब ने उस समय जो इतने अकेले लड़ा था, देखो देश की आज़ादी जो की लड़ाई जो चल रही थी देश में, तो उस समय सभी लोग सभी लोग जो देश की आज़ादी थे, उसमें कोई महिलाओं की लड़ाई नहीं लड़ रहा था, कोई दलितों की लड़ाई नहीं लड़ रहा था, कोई भी शिक्षा की बात नहीं कर रहा था, सिर्फ देश को आज़ाद कराने की बात हो रही थी। और उसमें सभी पार्टियों के लोग, सभी नौजवान तक, भगत सिंह है, कोई भी, वो देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे। लेकिन उस समय भी एक शख्स था जो इस जो 200 साल की आज़ादी की लड़ाई से तो सारे देश के वासी लड़ रहे थे, लेकिन जो पैंतीस हज़ार तीन हज़ार साल पुरानी जो जाति व्यवस्था थी उसके खिलाफ अगर कोई लड़ रहा था, अकेला बाबा साहब लड़ रहे थे। तो उन्होंने जो है इस समय इनके साथ लड़कर, इतने जो नेता थे उस समय जो भी सरकार में थे उनके साथ लड़ाई लड़ करके जो बड़ी आ, मतलब शिद्दत से लड़ाई लड़ी और हम इस गरीब समाज के, दलित समाज के लिए और इनको जो एक अमृत दिया संविधान के रूप में, जो इनको आज़ादी दी, आज उस आज़ादी पे खतरे के बादल मंडरा रहे हैं।
बहुत ठीक।
लेकिन हमारे आज 131 सांसद बैठे हैं संसद के अंदर, लेकिन वो 31 भी मिलकर के संविधान को बचाने का प्रयास नहीं हो रहा है। और आज संविधान पर अभी पीछे आपने देखा दो साल पहले 9 अगस्त 2020 को यही जंतर मंतर पर संविधान की प्रतियां जलाई गई थी, तो क्या किया हमने? तो साथियों, मेरा तो सभी से ये निवेदन है, आज बाबा साहब का जो एक सौ इकतीसवीं जयंती मनाई जा रही है, पूरे विश्व में इसको विश्व शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जा रहा है, तो हमें आज ये संकल्प लेना चाहिए कि हमें धर्म की नफरत की राजनीति से दूर बाबा साहब की आइडियोलॉजी को, यहाँ तक बाबा साहब की पूजा करने की ज़रूरत नहीं है। बाबा साहब ने कहा था मुझे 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 मत पूजो, लेकिन जो उन्होंने कहा उन विचारों पे आज चलने की ज़रूरत है, उन विचारों को अपने अंदर उतारने की ज़रूरत है।
पर आज मुस्लिम के खिलाफ नफरत के चक्कर में सारे जो अधिकार हैं वो छीने जा रहे हैं, ऐसा ऐसा लगता है।
तभी देखिए, मुसलमानों के खिलाफ भी हो रहा है, दलितों के खिलाफ भी चल रहा है। ये सारा एक नफ़रत की राजनीति की जो मोदी सरकार ने जो की है कि पहले भी रामनवमी के जुलूस निकलते थे, लेकिन अब क्योंकि आठ साल में किया तो कुछ है नहीं ज़मीन पे, कोई काम तो कुछ किए नहीं, सिर्फ मंदिर बना दिया, तीन सौ धारा तीन सौ सत्तर हटा दी, उससे क्या बेरोजगारों को रोजगार मिल गया? बेरोजगारी के आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन दिखाएंगे नहीं। और भी बहुत सारी जो समस्याएं हैं उनकी तरफ जो सरकार आंखें मूंदे बैठी है, तो आठ साल में किया कुछ है नहीं। तो अभी यही जो ड्रामा करना है, 2024 में जो चुनाव लड़ना है उसके ये कश्मीर फाइल ही तैयार करेंगे और क्या करेंगे। वो कश्मीरी पंडितों के लिए करना कुछ है नहीं, लेकिन उनके जख्मों पर नमक छिड़क के कश्मीर फाइल दिखा रहे हैं। हाथरस फाइल क्यों नहीं दिखा रहे? हाथरस में रात के समय आधी रात को एक बेटी को जिंदा जला दी, जो उसकी जो लाश थी, हिंदू धर्म में कभी छः बजे के बाद में अगर लाश नहीं जलाई जाती, लेकिन इसी सरकार में, योगी जी की सरकार में ही, हिंदुत्व की सरकार में रात के ढाई बजे सभी ने देखा, पूरे देश ने देखा, पूरे विश्व ने देखा कि मिट्टी को वहाँ के किस तरह से मिट्टी का तेल छिड़क करके जलाया गया था, तो वो फाइल क्यों नहीं दिखा रहे?
तो जो दलितों पर जो अत्याचार हुए थे वो दलित फ़ाइल क्यों नहीं दिखा रहे? कश्मीर फ़ाइल की क्यों ज़रूरत पड़ी? क्योंकि इन्होंने किया कुछ है नहीं। इसलिए जो है कि हिंदुत्व का जहर फैला कर अभी तो करेंगे, अभी दो दो साल बाकी हैं, अभी तो इसी तरह की राजनीति चलेगी।
आप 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 एस सी एस टी की बात कर रहे हैं, बीजेपी के नेता क्या जाति में बंटने की क्या ज़रूरत है, वरना कश्मीर फ़ाइल बन जाएगी। कपिल मिश्रा कह रहे हैं कि सब हिंदू हैं, हिंदू की बात करें, कोई जाति की बात ना करें, क्यों कह रहे हैं फिर वो?
देखिए, हिंदू तो यही जो जो मनुवाद की जो नहीं, जो मनुवादियों की जो सरकार है, ये सिर्फ इस देश की विडंबना है।
हाँ।
आज देश के अंदर भाई साहब दो विचारधाराएं चल रही हैं। आज दो विचारधाराओं की लड़ाई है, एक है मनुवाद और दूसरा अंबेडकरवाद। एक तरफ अंबेडकरवादी हैं जो लड़ाई लड़ रहे हैं, अलग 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 लड़ रहे हैं। एक तरफ मनुवादी जो है इस देश में जो है इस देश के संविधान को ख़त्म करके हिंदुत्व हिंदुत्व का कर इस भारत को जो बाबा साहब ने बड़े ही उससे भारत बनाया था, संविधान में भी पहले जो पहले जो प्रस्तावना है उसमें यही लिखा है, हम भारत के लोग, या हिंदुस्तान के लोग नहीं बोला था, हम भारत के लोग। तो इस भारत है ये, इसको हिंदुस्तान बनाने की जो कोशिश हो रही है ये बड़ी दुर्भाग्य की बात है और ये विडंबना है कि हमारे जो समाज के लोग इसको पूरी तरह से इस तरीके से समझ नहीं, इस लड़ाई को एक एकजुट होकर नहीं लड़ रहे। अलग अलग लड़ाई सभी लड़ रहे हैं, लड़ाई सभी लड़ रहे हैं, लेकिन वो आप अपने तरीके से लड़ रहे हैं। एकजुट होकर जब तक लड़ाई नहीं लड़ेंगे इस मनुवादियों की सरकार से, इस मनुवादियों से हम नहीं लड़ पाएंगे।